नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल filmy vani पर। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल से काफ़ी लंबे समय से जुड़े हुए हैं तो आपको याद होगा कि हमने एक सीरीज स्टार्ट करी थी जिसका नाम था gems of bollywood.
बेटा जी।
मुंबई का किंग कौन? भीखू म्हात्रे।
देश के लिए थोड़ा किसी ने ना पूछो।
दरअसल हम जब भी हिचकी ले रहे हैं, अच्छा कौवे का आवाज आ रहा है भाई।
जो तुम्हें इनोसेंट लगता है मेजर, वो मेरे लिए अनुशासन है, डिसिप्लिन।
गरीबी में जीना कला है, हम सिखाएंगे तुम्हें।
जिस सच को मैं देखूंगा नहीं ना, उसे स्वीकार नहीं करूंगा। ये
जी रहे हैं, मकबरा नहीं हुए अभी तक।
आ गए मेरी मौत का तमाशा देखने।
दुनिया प्यार की सिर्फ बातें करती
हमारी गली में मास्टर बाहर से वो शेर भी कुत्ता होता है।
जाके देख रिकॉर्ड में कौन है, इंसान है कि भगवान।
इस सीरीज के अंतर्गत हमने मनोज बाजपेयी, के के मेनन और विजय राज जैसे एक्टर्स की बात करी थी। हमारी कोशिश ये थी कि हम अपने आने वाले वीडियोस में जयदीप अहलावत, रणदीप हुड्डा, पंकज त्रिपाठी और राजकुमार राव जैसे एक्टर्स की बात करें, मगर इत्तेफाक से वो सीरीज कहीं पीछे छूट गई। अभी पिछले दिनों मैंने एक मूवी देखी थी जिसका नाम था 12th fail. ये मेरे जीवन की एक ऐसी फिल्म साबित हुई है जिसने वाकई मुझे अंदर से झंझोर के रख दिया। फिल्म आपको इमोशनल करती है, मोटिवेट करती है और इवन जीवन जीने का हौसला भी देती है। वैसे तो फिल्म में सभी ने बेहतरीन काम किया है, मगर इस फिल्म को देखने के बाद मैं फिल्म के मेन एक्टर Vikrant Massey की बात करे बगैर खुद को रोक नहीं पाया। इसलिए उसी सीरीज को रिप्राइज करते हुए हम the gems of bollywood series के इस न्यू एपिसोड में Vikrant Massey की बात करेंगे। वैसे अगर आप चाहेंगे तो हम इस सीरीज को आगे भी कंटिन्यू करेंगे। बहरहाल आप चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो के साथ बने रहें। दोस्तों, इंडस्ट्री में दो तरह के एक्टर होते हैं, एक वो जिन्हें पहली फिल्म से गोल्डन अपॉर्चुनिटी मिल जाती है और दूसरे Vikrant Massey जैसे एक्टर जिन्हें एक लंबा सफर तय करना पड़ता है। दोस्तों, जब हम ऐसे एक्टर की जर्नी को खंगालने का प्रयास करते हैं तब जाकर हमें पता चलता है कि एक आउटसाइडर को अपनी जगह बनाने में कितने एफर्ट करने पड़ते हैं। अगर आपके पास टैलेंट है और आपने अपने टैलेंट को प्रूव भी किया है, इसके बावजूद आपको एक बैंकेबल स्टार कभी भी माना नहीं जाता और बड़े प्रोडक्शन हाउस आपके ऊपर एज अ लीड कभी भी कोई बड़ा दांव नहीं खेलते। इनकी फिल्में ओटीटी तक सीमित करके रखी जाती हैं और एक तरह से कैटेगराइज कर दिया जाता है कि ये ओटीटी के एक्टर हैं। वहीं दूसरी तरफ अर्जुन कपूर जैसे एक्टर्स को बार-बार लगातार बड़े मौके मिलते रहते हैं। Vikrant Massey एक टैलेंटेड एक्टर हैं और ये बात डे वन से हर कोई जान रहा था। इसके बावजूद इन्हें उस तरह के मौके नहीं मिले और इन्हें ओटीटी तक सीमित करके रखा गया। इवन इनकी पिछली ग्यारह फिल्मों में मात्र एक फिल्म ही थिएटर में रिलीज हो पाई, मगर फाइनली 12th fail की कमर्शियल सक्सेस ने Vikrant Massey के लंबे ड्यू को पूरा किया है। वैसे अभी तक इनके हिस्से सिर्फ क्रिटिकल सक्सेस ही आ रही थी। वैसे आपको बता दूं, Vikrant Massey को अपनी पहली सोलो कमर्शियल सक्सेस 17 सालों के बाद मिली, जिसमें 5 साल इन्होंने टीवी पर संघर्ष किया और बाकी का एक दशक से लंबा संघर्ष फिल्मों और ओटीटी प्लेटफॉर्म पर चलता रहा। यही वो जर्नी है जो नेपो किड्स को नहीं करनी पड़ती। हालांकि Vikrant Massey ने अपनी पहली फिल्म से अपनी एक्टिंग एबिलिटीज को प्रूव कर दिया था। इवन कई बड़ी पर्सनैलिटीज ने इनकी तारीफ भी करी, लेकिन ये हमेशा से एक अंडररेटेड एक्टर ही माने गए। डेफिनेटली ये डिजर्व करते थे कि इनकी ज़्यादा बात हो और आज वही हो रहा है। Vikrant Massey अपने हर किरदार में घुस जाते हैं। नेचुरल एक्टिंग से ये अपनी परफॉर्मेंस को आम सा बना देते हैं। इनकी फ्लॉलेस डायलॉग डिलीवरी एक इम्पैक्ट जनरेट करती है कि ये कितने एफर्टलेसली परफॉर्म करते हैं। दोस्तों, हर इमोशन को ये बहुत ही रॉ और रिफाइंड तरीके से प्रेजेंट करते हैं, जिसे हम 12th fail में आसानी से देख सकते हैं। अगर इंडस्ट्री से कोई बड़ा डायरेक्टर या बड़ा प्रोडक्शन हाउस आगे आकर इनको लेकर कोई मेन लीड में फिल्म बनाए तो डेफिनेटली ये एक सेलेबल फेस बन सकते थे। I think 12th fail से ये हुआ भी है, क्योंकि इटसेल्फ विधु विनोद चोपड़ा प्रोडक्शन अपने में एक बहुत बड़ा नाम है। Let's hope इनके टैलेंट को इनका पूरा ड्यू मिले। अब एटलीस्ट बड़े मेकर्स नेपो किड्स के बजाय इन रॉ टैलेंट को सपोर्ट करें जो अपने मेहनत के दम पर यहाँ तक पहुंचे हैं। आपको बता दूं, Vikrant Massey का जन्म नागभीड़ में हुआ, जो कि विदर्भा रीजन महाराष्ट्र का एक छोटा सा कस्बा रहा। ये एक typical middle class Roman Catholic परिवार में जन्मे। इनके पिता कैथोलिक थे, वहीं माता सिख। इनकी शुरुआती पढ़ाई Saint Antony high school Versova से हुई। आगे चलकर इन्होंने आरडी नेशनल कॉलेज से आर्ट एंड साइंस में अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया। स्कूल के टाइम से ये डिफरेंट डिफरेंट करिकुलम एक्टिविटीज में काफी एक्टिव रहते थे और ये लगातार कई प्लेस का हिस्सा रहे। उसी दौरान इनके टीचर ने कह दिया था कि तुम आगे चलकर जरूर एक्टिंग फील्ड में कुछ बड़ा करोगे। आपको बता दूं, इन्होंने सात साल की उम्र से थिएटर में परफॉर्म करना चालू कर दिया था। एक्टिंग के साथ साथ इन्हें डांसिंग का बहुत शौक था और ये आज की तारीख में एक वेल ट्रेंड डांसर हैं। दोस्तों, आगे चलकर इन्होंने शामक डावर से मॉडर्न कंटेम्प्रेरी और मॉडर्न जैज सीखा। एक एक्टर से पहले इन्होंने बतौर कोरियोग्राफर काम करना चालू कर दिया था और इन्होंने धूम मचाओ धूम जैसे सीरियल में इन्होंने कहाँ हूँ मैं नाम के टीवी सीरियल से एज अ एक्टर टेलीविजन में अपना डेब्यू किया। आगे चलकर ये बालिका वधू और बाबा ऐसा वर ढूंढो नाम के सुपरहिट टीवी शोज में काम किया। मुझे अच्छे से याद है कि मैंने इनको पहली बार बालिका वधू टीवी सीरियल में देखा था और जिस तरह का ड्रास्टिक ट्रांसफॉर्मेशन ये अपने कैरियर में लेकर आए हैं वो वाकई सराहनीय है। आगे चलकर ये कबूल है और ये है आशिकी जैसे शोज में नजर आए। इनकी परफॉर्मेंस को शुरू से क्रिटिकली अक्लेम मिल रहा था। आगे चलकर विक्रमादित्य मोटवानी ने Vikrant Massey को अपनी फिल्म लुटेरे में एक रोल ऑफर किया। रणवीर सिंह स्टारर यही फिल्म Vikrant Massey की डेब्यू फिल्म थी। जिस तरह हीरे की परख जौहरी को होती है, ठीक उसी तरह डायरेक्टर कोंकणा सेन गुप्ता ये समझ चुकी थी कि ये बहुत ही टैलेंटेड एक्टर है और ये पहली डायरेक्टर है जिन्होंने इन्हें अपनी फिल्म में as a lead hero cast किया। ये फिल्म थी a death in the Ganj. दोस्तों, ये ह्यूज क्रिटिकली अक्लेम्ड फिल्म है जिसमें Vikrant Massey के काम को काफी ज्यादा सराहा गया था। आपको बता दूं, ये एक मस्ट वॉच फिल्म है और अगर आपने इस फिल्म को अभी तक नहीं देखा है तो जरूर देखें। खैर, Vikrant Massey को पहली बड़ी सफलता मिर्जापुर से मिली। ये शो इतना बड़ा हिट हुआ कि Vikrant Massey ओटीटी वर्ल्ड के एक बहुत बड़े फेस बन चुके थे। दोस्तों, इसी शो के जरिए Vikrant Massey की बबलू पंडित के तौर पर अच्छी खासी ब्रांडिंग हुई। हालांकि उस समय तक ये उतना पॉपुलर फेस नहीं थे और इसी के चलते मिर्जापुर सीजन वन में इनके कैरेक्टर को मार दिया गया था। खैर, इसके तुरंत बाद ये क्रिमिनल जस्टिस में नजर आए। Vikrant Massey ने अपनी एक्टिंग स्किल और अपनी एबिलिटीज के दम पर ये उस समय ओटीटी के नए सेंसेशन बन चुके थे। खैर, अब तक ये डिजिटल प्लेटफॉर्म के एक स्ट्रॉन्ग और पॉपुलर फेस बन चुके थे। इसके बाद इन्होंने कई सारी वेब सीरीज में भी काम किया।
इस दौरान इन्होंने लिपस्टिक अंडर माई बुरखा, छपाक, कार्गो, हसीन दिलरुबा, लव हॉस्टल, गैस लाइट और मुंबईकर जैसी फिल्मों में काम किया। इस दौरान ये कई फिल्मों में स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंस देते हुए भी नजर आए। इसमें से इनकी मोस्टली फिल्में ओटीटी पर ही रिलीज हुई। फाइनली 12th fail के जरिए Vikrant Massey को मेजर कमर्शियल सक्सेस भी मिल चुकी है। दोस्तों, इस फिल्म के सक्सेस के मायने तब और बढ़ जाते हैं जब ऑडियंस ने तेजस के एवज में 12th fail लोगों की प्रायोरिटी बनी और इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर अच्छा खासा परफॉर्म किया। ये वही एक्टर है जिसको लेकर कंगना रनावत ने एक समय पर कहा था कि ये कॉकरोच कहां से निकला, मेरी चप्पल लाओ। इस पर Vikrant Massey ने कहा था कि वे अपनी लाइफ में टॉक्सिसिटी से दूर रहना चाहते हैं। खैर, आगे चलकर जब कंगना रनावत और Vikrant Massey की मूवी एक ही दिन पर रिलीज हुई और जब लोगों ने Vikrant Massey की फिल्म को प्रेफरेंस दी तो कहीं ना कहीं ये Vikrant Massey की कंगना रनावत के ऊपर जीत थी। खैर, इनके आने वाले प्रोजेक्ट हैं यार जिगरी, सेक्टर 36, फिर आई हसीन दिलरुबा और ब्लैक आउट। बात करें इनके मैरिटल स्टेटस की तो इन्होंने साल 2022 में अपनी लॉन्ग टाइम गर्लफ्रेंड शीतल ठाकुर से शादी करी है और आज ये हैप्पीली मैरिड हैं। लेट्स होप कि Vikrant Massey को उनके कैरियर में और ज़्यादा सक्सेस मिले। बहरहाल, अगर आपने 12th fail अभी तक नहीं देखी है तो उसे ज़रूर देखें, ये एक मस्ट वॉच फिल्म है। साथ ही साथ आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा ये भी नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। नेक्स्ट, आप हमारी series the gems of bollywood के नए एपिसोड में किस एक्टर पर वीडियो देखना चाहते हैं वो भी नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।